दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों किसी भी परीक्षा में सामान्य अध्ययन के अंतर्गत भारतीय अर्थव्यवस्था खंड बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसी को ध्यान में रखकर आज की वीडियो में प्रस्तुत है GIC प्रवक्ता परीक्षा यानी गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता परीक्षा के सामान्य अध्ययन के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रैक्टिस सेट, जो आपकी आगामी GIC प्रवक्ता परीक्षा, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा, असिस्टेंट प्रोफेसर, एलटी ग्रेड, इसके साथ साथ यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा और आरओ एआरओ परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का प्रैक्टिस सेट। UPPCS GIC प्रवक्ता परीक्षा सामान्य अध्ययन के अंतर्गत भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रैक्टिस सेट संख्या एक। दोस्तों आज की प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है, देखिए पंचवर्षीय योजना से संबंधित है। आपको बताना है कि किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य भारत में एक समाजवादी समाज का प्रारूप स्थापित करना था। ऑप्शन है दूसरी पंचवर्षीय योजना, प्रथम पंचवर्षीय योजना, सातवीं पंचवर्षीय योजना या आठवीं पंचवर्षीय योजना। तो सही उत्तर है दोस्तों दूसरी पंचवर्षीय योजना। देखिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना, इसका समयकाल जो रहा 1956 से उन्नीस सौ सत्तावन या 1956-57 से 1960-61 तक, इसका लक्ष्य विकास के प्रारूप को बढ़ावा देना था और इसका उद्देश्य भारत में एक समाजवादी समाज का प्रारूप स्थापित करना था। और इस योजना में जो प्रमुख लक्ष्य निर्धारित किए गए थे उसमें राष्ट्रीय आय में 25% की बढ़ोतरी करना, आधारभूत और भारी उद्योगों पर बल देना, रोजगार के अवसरों का बड़े पैमाने पर विस्तार और आय एवं धन की असमानता को कम करना था। तो सही उत्तर है भारत में एक समाजवादी समाज का प्रारूप स्थापित करना द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रमुख उद्देश्य था। अगला प्रश्न है, कौन सा गांधीवादी अर्थव्यवस्था का मूल शब्द नहीं है? ऑप्शन है आपके आत्मनिर्भरता, विकेंद्रीकृत उत्पादन, न्यायोचित वितरण या केंद्रीकृत उत्पादन। तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, केंद्रीकृत उत्पादन। दोस्तों ये गांधीवादी अर्थव्यवस्था का मूल शब्द नहीं है। महात्मा गांधी की आर्थिक विचारधारा से प्रेरित होकर श्रीमन नारायण ने 1944 में एक योजना प्रस्तुत की जिसको गांधीयन प्लान फॉर इकोनॉमी के नाम से जाना जाता है। और गांधीवादी अर्थव्यवस्था के मूल उद्देश्यों में विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था, आत्मनिर्भरता और न्यायोचित वितरण जो हैं ये सब शामिल थे। उसमें केंद्रीकृत उत्पादन का कहीं भी कोई वर्णन नहीं था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र यानी स्पेशल इकोनॉमिक जोन क्या बढ़ाने के लिए स्थापित किए गए थे? ऑप्शन है मुक्त व्यापार, विदेशी निवेश, रोजगार या प्रौद्योगिकी विकास। तो सही उत्तर है भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र विदेशी निवेश आकर्षित करने के लिए जो है शुरू किए गए थे।
आर्थिक, विशेष आर्थिक क्षेत्रों का उद्देश्य क्या था? अतिरिक्त आर्थिक क्रियाकलापों का सृजन, वस्तु और सेवा निर्यात में बढ़ोतरी, घरेलू और विदेशी स्रोतों से निवेश बढ़ाना और रोजगार के अवसरों का सृजन करना। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के आर्थिक नियोजन का मुख्य उद्देश्य नहीं है? ऑप्शन देखिए, जनसंख्या वृद्धि, औद्योगिक वृद्धि, आर्थिक वृद्धि या रोजगार सृजन। तो आप जानते हैं जनसंख्या वृद्धि भारत के आर्थिक नियोजन का प्रमुख उद्देश्य नहीं है। देखिए, भारत में जो आर्थिक नियोजन या इकोनॉमिक प्लानिंग है, इसके छह उद्देश्य हैं: आर्थिक वृद्धि, रोजगार सृजन, औद्योगिक वृद्धि, गरीबी निवारण, आत्मनिर्भरता, आर्थिक असमानता में कमी लाना। तो इस प्रकार से जनसंख्या वृद्धि भारत में आर्थिक नियोजन का उद्देश्य नहीं है। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? आपको बताना है। एम एस स्वा, एम एस स्वामीनाथन कृषि अनुसंधान से, ये सही सुमेलित हैं। डॉक्टर वी कुरियन या वर्गीस कुरियन दुग्ध विकास से, होमी भाभा परमाणु ऊर्जा से, कस्तूरी रंगन आर्थिक सुधार, ये सही नहीं है क्योंकि डॉक्टर कस्तूरी रंगन का संबंध भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन से है, न कि आर्थिक सुधारों से। तो ऑप्शन डी आपका सही सुमेलित नहीं है, अन्य तीन जो विकल्प हैं वो सही सुमेलित हैं। अगला प्रश्न है, आपको बताना है महात्मा गांधी ने किस प्रकार के अर्थव्यवस्था की वकालत की। ऑप्शन है आपके स्थानीय, केंद्रीकृत, विकेंद्रीकृत या ग्लोबल। तो सही उत्तर है विकेंद्रीकृत। महात्मा गांधी ने डिसेंट्रलाइज्ड इकोनॉमी की वकालत की थी। उनका मानना था कि गांवों के विकास से ही देश का विकास संभव है और यही कारण है कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था के लिए वे लघु और कुटीर उद्योगों पर बल देते थे। अगला प्रश्न है, भारतीय कृषि का विशिष्ट अभिलक्षण क्या है? ऑप्शन देख लेते हैं। अधिक भूमि कम श्रमिक अर्थव्यवस्था, ये नहीं है। अधिक भूमि अधिक श्रमिक अर्थव्यवस्था, ये भी नहीं है। कम भूमि और अधिक श्रमिक अर्थव्यवस्था, ये सही है। कम भूमि कम श्रमिक अर्थव्यवस्था, ये सही नहीं है। तो सही उत्तर आपका हो जाएगा भारतीय कृषि का विशिष्ट लक्षण ये है कि भूमि कम है लेकिन श्रमिक अधिक हैं। तो दोस्तों लैंड स्केयर्ड है और लेबर सरप्लस है, ये भारतीय अर्थव्यवस्था की कृषि का विशिष्ट लक्षण है, क्योंकि भारत में जो कृषि की जोतें हैं वो बहुत छोटी हैं लेकिन सीमा से अधिक लोग उसमें काम करते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में कृषि आय की गणना की जाती है किस विधि से? ऑप्शन है उत्पादन विधि, आय विधि, व्यय विधि या पण्य प्रवाह विधि से। तो सही उत्तर है भारतीय अर्थव्यवस्था में उत्पादन विधि से आय की गणना की जाती है। और आप जानते हैं कि भारतीय अर्थव्यवस्था के अंतर्गत कृषि, वन, खाने, चरागाह, मत्स्यन आदि की गणना उत्पादन विधि से, उद्योग, व्यापार, परिवहन, सार्वजनिक सेवा और प्रशासन, कला, घरेलू व्यवस्थाओं की गणना आय विधि से की जाती है। और व्यय विधि जो है वो अर्थव्यवस्था के उपभोग और विनियोग व्यय के प्रवाह को प्रदर्शित करता है।
अगला प्रश्न है, भारत में लघु उद्योग की परिभाषा आधारित है किस पर? ऑप्शन है यूनिट द्वारा बिक्री, मशीनों और उपस्करों में निवेश, बाजार में व्याप्ति या निर्यात क्षमता पर। तो सही उत्तर है लघु उद्योग की जो परिभाषा है वो मशीनों और उपस्करों में निवेश पर आधारित है। और दोस्तों लघु उद्योग या स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज एक औद्योगिक उपक्रम है जिसमें निवेश संयंत्र और मशीनरी में निश्चित परिसंपत्ति होती है और इसी के आधार पर लघु उद्योग की परिभाषा आधारित है। अगला प्रश्न है, कृषि उत्पादों की आपूर्ति प्रायः लोचदार होती है, बेलोच होती है, पूर्ण लोचदार होती है या पूर्ण बेलोच होती है। तो सही उत्तर है दोस्तों कृषि उत्पादों की आपूर्ति प्रायः बेलोच होती है। ऑप्शन बी आपका सही है, क्योंकि किसी भी वस्तु की मांग उस समय पूर्णतः बेलोचदार होती है जब कीमत में परिवर्तन होने पर मांग में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अगला प्रश्न है, खाद्यान्नों का न्यूनतम समर्थन मूल्य किस वर्ष शुरू किया गया था? मिनिमम सपोर्टिंग प्राइस या एमएसपी। दोस्तों भारतीय जो भारत में खाद्यान्नों का न्यूनतम समर्थन मूल्य किस वर्ष शुरू किया गया था? तो सही उत्तर है 1964 में। दोस्तों तृतीय पंचवर्षीय योजना के दौरान उन्नीस सौ चौंसठ पैंसठ में कृषि मूल्य आयोग की स्थापना के साथ ही खाद्यान्नों का न्यूनतम समर्थन मूल्य शुरू किया गया था। अगला प्रश्न है, मिली जुली खेती से क्या अभिप्राय है? तो ऑप्शन देखिए, नकदी और खाद्य दोनों फसलों को बोना, एक ही खेत में दो या अधिक फसलों का बोना, एक वर्ष छोड़कर दो या अधिक पौधों को बोना या पशुपालन और कृषि करना। तो सही उत्तर है दोस्तों, जब फसलों के उत्पादन के साथ पशुपालन भी किया जाता है तो इसे मिश्रित खेती या मिलीजुली खेती की संज्ञा दी जाती है और इसके अंतर्गत केवल फसलोत्पादन के साथ दुधारू पशुओं के पालन को शामिल किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस दर पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों से धन उधार लेता है, उसको क्या कहा जाता है? तो उत्तर है reverse repo rate, R reverse repo rate, R R R. दोस्तों रिवर्स रेपो रेट वह दर है जिस पर भारतीय रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों से धन उधार लेता है। अगला प्रश्न है, अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा किसी वस्तु का उत्पादन किसका क्रियाकलाप है? ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र या तकनीकी क्षेत्र। तो सही उत्तर है ऑप्शन ए, प्राथमिक क्षेत्र। दोस्तों अर्थव्यवस्था की आर्थिक गतिविधियों को आप जानते हैं तीन श्रेणियों में बांटा गया है, प्राथमिक क्षेत्रक, द्वितीयक क्षेत्रक या तृतीयक क्षेत्रक। इनमें प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा वस्तु का उत्पादन प्राथमिक क्षेत्र का क्रियाकलाप है, जिसके अंतर्गत आप जानते हैं कृषि, पशुपालन और उनसे संबद्ध गतिविधियां शामिल होती हैं।
अगला प्रश्न है, भारतवर्ष में निम्नलिखित में से किस उद्योग में पानी की खपत सबसे अधिक होती है? ऑप्शन देखिए, कागज और पल्प, कपड़ा उद्योग, थर्मल पावर या अभियांत्रिकी और इंजीनियरिंग। तो सही उत्तर है थर्मल पावर यानी तापीय ऊर्जा। दोस्तों दिए गए विकल्पों में थर्मल पावर उद्योग में पानी की खपत सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि विद्युत उत्पादन के लिए टरबाइन को भाप से चलाने के लिए, भाप बनाने के लिए थर्मल पावर में बहुत अधिक पानी की आवश्यकता पड़ती है। अगला प्रश्न है कि भारत में पूंजी प्रधान उद्योग का सर्वोत्तम उदाहरण कौन सा है? वस्त्र उद्योग, इस्पात उद्योग, पर्यटन उद्योग और खेल कूद के सामान का उद्योग। तो सही उत्तर है पूंजी प्रधान उद्योग का सर्वोत्तम उदाहरण इस्पात उद्योग है आपका। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूंजी प्रधान उद्योगों में दोस्तों इसका उदाहरण इस्पात उद्योग है। और पूंजी प्रधान उद्योग वे उद्योग होते हैं जिसमें पूंजीगत परिसंपत्तियों में उच्च निवेश की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न है, राजकोषीय नीति का संबंध किससे होता है? तो उत्तर है सरकार के आय और व्यय से राजकोषीय नीति का संबंध होता है। राजकोषीय नीति का संबंध सरकार के आय और व्यय से होता है। राजकोषीय घाटा कुल राजस्व प्राप्तियों, अनुदानों और गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियों के ऊपर सरकार के कुल व्यय, राजस्व और पूंजीगत व्यय, जिसके अंतर्गत उधारों में दिए गए शुद्ध ऋणों की राशि भी शामिल होती है, उसका अतिरेक होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सहकारी साख व्यवस्था में जिला स्तरीय एजेंसी कौन सी है? सहकारी साख व्यवस्था में जिला स्तरीय एजेंसी कौन सी है? ऑप्शन है आपके, देखिए सही उत्तर है सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक। ये जो हैं ये जिला स्तरीय एजेंसी होती है सहकारी साख के लिए। दोस्तों सामान्यतः इनका कार्यक्षेत्र एक जिला होता है, इसलिए इन बैंकों को जिला सहकारी बैंक भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए केंद्रीय बैंक को क्या करना चाहिए? ऑप्शन देखिए, खुले बाजार में सरकारी प्रतिभूतियों की खरीदारी, बैंकों के रिजर्व अनुपात को कम करना, खुले बाजार में सरकारी प्रतिभूतियों को बेचना या फिर बैंक दर को कम करना। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, खुले बाजार में सरकारी प्रतिभूतियों को बेचना। इससे बाजार में मुद्रा की मात्रा कम होती है और साख का संकुचन होता है। प्रतिभूतियों के खरीदे जाने से बाजार में मुद्रा की मात्रा बढ़ती है और साख का विस्तार होता है। इसलिए मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के लिए केंद्रीय बैंक को खुले बाजार में सरकारी प्रतिभूतियों को बेचना होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वी I R F की स्थापना किसके अंतर्गत हुई है? तो आपको बताना है बी I R F, इसका फुल फॉर्म होता है board of industrial and financial reconstruction. तो बी एफ I R इसकी स्थापना दोस्तों बीमार औद्योगिक कंपनी अधिनियम यानी एस I C A के अंतर्गत हुई है। और औद्योगिक और वित्तीय पुनर्संगठन बोर्ड का गठन बीमार औद्योगिक कंपनी अधिनियम 1985 के अंतर्गत 12 जनवरी उन्नीस को किया गया BIRF की स्थापना। और इसका काम था कि जो रुग्ण और संभावित बीमार कंपनियां हैं उनका पुनरुत्थान, सुधार और पुनर्गठन के लिए व्यवस्था किया जाए। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में एक रुपए के नोट तथा छोटे सिक्के और जारी करने का काम किसके द्वारा किया जाता है? ऑप्शन है भारतीय रिजर्व बैंक, भारत सरकार, भारतीय स्टेट बैंक या फिर भारत यूनिट ट्रस्ट द्वारा। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, भारत सरकार द्वारा। दोस्तों भारत में जो reserve bank of India RBI है, मुद्रा जारी करने का एक अधिकार है, लेकिन एक रुपए के नोट और सिक्के तथा छोटे सिक्के भारत सरकार द्वारा जारी किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, लागत जो कि व्यावसायिक गतिविधि की प्रकृति या स्तर में परिवर्तन को बदलती नहीं है उसे क्या कहा जाता है? तो उत्तर है विफल लागत। ऐसी लागत जो व्यावसायिक गतिविधि की प्रकृति या स्तर में परिवर्तन से नहीं बदलती है उसको विफल लागत कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका सही मिलान किया गया है? यहाँ पे फुल फॉर्म है बम्बई स्टॉक एक्सचेंज जो है ये सेंसेक्स कहलाता है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज इसको NSE ये सही नहीं है। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज निफ्टी ये भी सही नहीं है। लंदन स्टॉक एक्सचेंज निक्केई ये भी सही नहीं है। दोस्तों बम्बई स्टॉक एक्सचेंज जो है सेंसेक्स ये सही सुमेलित है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो है इसको निफ्टी NIFTY निफ्टी को नेशनल स्टॉक एक्सचेंज कहा जाता है भारत में। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज का इसका नाम डाउ जोन्स है, याद रखिए डाउ जोन्स। और लंदन स्टॉक एक्सचेंज का जो नाम है ये फ्रैंकफर्ट का दोस्तों ये मिडेक्स है। और देखिए निक्केई जो है ये जापान से, जापान स्टॉक एक्सचेंज का है। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड बैंक ऋण देता है किस प्रकार का? दीर्घकालीन, अल्पकालीन, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो सही उत्तर है दोस्तों, देखिए वर्ल्ड बैंक किस प्रकार का ऋण देता है, तो सही उत्तर है ए और बी दोनों, यानी ऑप्शन सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। विश्व बैंक या वर्ल्ड बैंक एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसकी स्थापना 1944 में ब्रेटन वुड्स समझौते के द्वारा हुई थी। ये अपने सदस्य देशों के नीतिगत सुधारों और विकासात्मक परियोजनाओं के लिए दीर्घकालिक और अल्पकालिक ऋण प्रदान करता है। अगला प्रश्न है, स्वर्ण मुख्यतः किससे संबंधित है? देखिए स्थानीय बाजार से, राष्ट्रीय बाजार से, अंतर्राष्ट्रीय बाजार से या फिर प्रादेशिक बाजार से। तो गोल्ड दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाजार से संबंधित है। भारत में कई केंद्रीय सरकारी संगठन हैं जो कृषि विपणन में शामिल हैं, इनमें से कौन ऐसा संगठन नहीं है आपको बताना है। यहाँ पर देखिए भारतीय कपास निगम, भारतीय खाद्य निगम, कृषि लागत और कीमत आयोग, भारत का कृषि निगम। दोस्तों भारतीय कपास निगम, खाद्य निगम, कृषि लागत और कीमत आयोग भारत सरकार के केंद्रीय सरकारी संगठन हैं जो कृषि विपणन से संलग्न है, जबकि भारत का कृषि निगम इसमें शामिल नहीं है। तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ ही फर्मों के प्रभुत्व वाली बाजार संरचना को क्या कहा जाता है? तो सही उत्तर है अल्पाधिकार। अल्पाधिकार व्यवस्था ऐसी स्थिति है जिसमें एक वस्तु के उत्पादक अथवा बेचने वाली फर्में थोड़ी सी दो या दस के बीच में होती हैं और इसमें कुछ में प्रतियोगिता भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, अंतरण आय होती है कौन सी आय? अनर्जित आय, अर्जित आय, वह आय जो किसी उत्पादन प्रक्रिया से न बनी हो या एक व्यक्ति से लेकर दूसरे व्यक्ति को दी गई आय। तो सही उत्तर है अंतरण आय अनर्जित आय होती है, यानी जिसमें सरकारी पेंशन, बेरोजगारी भत्ता, सब्सिडी, राष्ट्रीय ऋण पर ब्याज आदि के रूप में भुगतान होता है। ये सरकारी व्यय होता है लेकिन राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं होता है, क्योंकि ये चालू वर्ष के दौरान उत्पादन प्रक्रिया में बिना कुछ जोड़े भुगतान किए जाते हैं। तो अंतरण आय अनर्जित आय होती है जिसमें पेंशन, बेरोजगारी भत्ता, सब्सिडी आदि शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार सामान्य अध्ययन में पूछा गया है। भारत में न्यूनतम मजदूरी अधिनियम किस वर्ष पहली बार स्वीकृत हुआ था? तो सही उत्तर है 1948 में। दोस्तों मिनिमम वेजेज जो है ये भारत में पहली बार न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948 में स्वीकृत हुआ था। इसका उद्देश्य कामगारों के हितों को संरक्षण करना और असंगठित क्षेत्र में कुछ रोजगारों में न्यूनतम पारिश्रमिक के निर्धारण की व्यवस्था करना था। अगला प्रश्न है कि कौन सा खाता एक सामान्य बही खाता होता है जो लोगों के खातों अथवा उनकी परिसंपत्ति और देयताओं से संबंधित होता है? तो सही उत्तर है ये है वास्तविक खाता। वास्तविक खाता या रियल अकाउंट एक सामान्य बही खाता है जो लेखांकन वर्ष के अंत में बंद नहीं होता। ये लोगों के खातों के अलावा उनकी परिसंपत्तियों और देयताओं से संबंधित होता है। अगला प्रश्न है, प्रच्छन्न बेरोजगारी का अर्थ सामान्यतः है जहां पर क्या है? तो प्रच्छन्न बेरोजगारी का अर्थ छिपी हुई बेरोजगारी होता है और इस स्थिति का या प्रच्छन्न बेरोजगारी का अर्थ ये होता है जहां पर श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य होती है। बाहर से लगता तो है कि कई सारे लोग उत्पादन कार्य में लगे हैं, लेकिन उनकी आवश्यकता उस कार्य के लिए नहीं होती है, इस कारण उनकी सीमांत उपयोगिता भी, सीमांत उत्पादकता शून्य होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? देखिए 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण सही है। 15 अप्रैल 1980 छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण ये भी सही है। 2 अक्टूबर 1975 ग्रामीण बैंक की स्थापना सही है। 12 जुलाई 1980 नाबार्ड की स्थापना। तो दोस्तों नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 में की गई थी, न कि 80 में, इसलिए ऑप्शन डी आपका सही सुमेलित नहीं है। नाबार्ड दोस्तों भारत में कृषि और ग्रामीण विकास के लिए वित्त उपलब्ध कराने वाली शीर्ष संस्था है।
अगला प्रश्न है, भारत में प्रति व्यक्ति आय कम रही है किसके कारण? जनसंख्या वृद्धि के कारण, कीमतों में वृद्धि के कारण, ग्रामीण क्षेत्रों में अधिक लोगों के निवास करने के कारण या क्षेत्रीय असंतुलन के कारण? तो सही उत्तर है भारत में प्रति व्यक्ति आय जनसंख्या वृद्धि के कारण कम रही है। प्रति व्यक्ति आय राष्ट्रीय आय में जनसंख्या का अनुपात होता है पर कैपिटा इनकम। तो यदि जनसंख्या बहुत अधिक हो जाती है प्रति व्यक्ति आय कम हो जाती है। अगला प्रश्न है, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर प्रकाशित किया जाता है किसके द्वारा? तो सही उत्तर है भारत का जो इकोनॉमिक सर्वे है भारत सरकार के वित्त मंत्रालय द्वारा हर वर्ष जारी किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी मुद्रा का विनिमय मूल्य अन्य मुद्राओं की तुलना में जानबूझकर कम करने से उस मुद्रा का क्या होता है? तो सही उत्तर है अवमूल्यन। किसी मुद्रा का विनिमय मूल्य अन्य मुद्राओं की तुलना में जानबूझकर कम करना अवमूल्यन कहा जाता है। अवमूल्यन के कारण देश का आंतरिक मूल्य स्तर पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, लेकिन दोस्तों इसमें क्या होता है, देश से होने वाला निर्यात सस्ता हो जाता है और विदेशों से होने वाला आयात महंगा होता है, इसलिए अवमूल्यन से निर्यात प्रोत्साहित होता है और आयात हतोत्साहित होता है। अगला प्रश्न है, दोराबजी टाटा द्वारा Tata iron and steel company TISCO की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो उत्तर है 1907। दोस्तों Tata iron and steel company TISCO की स्थापना 1907 में जमशेदपुर में की गई थी। अगला प्रश्न है, भारत में कर गणना या टैक्स कैलकुलेशन के लिए आय को कितने शीर्षों के तहत विभाजित किया गया है? ऑप्शन है 3, 5, 6 और 4। तो सही उत्तर है 5। देखिए, भारत में कर गणना या टैक्स कैलकुलेशन के लिए आय को 5 प्रमुख शीर्षकों में विभाजित किया गया है। वेतन, पूंजीगत लाभ, गृह संपत्ति में आय, व्यवसाय अथवा पेशे में आय अथवा अन्य स्रोतों से आय। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, 5 स्रोत हैं भारत में कर गणना के लिए। अगला प्रश्न है, कार्यशील पूंजी अपने अल्पकालिक दायित्वों को पूरा करने की किसी कंपनी की क्षमता का एक मापदंड है, इसे किसके नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों कार्यशील पूंजी को वर्तमान पूंजी के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि ये अल्पकालिक दायित्वों को पूरा करने की किसी कंपनी की क्षमता का मापदंड है। अगला प्रश्न है, कौन राष्ट्रीय आय का भाग नहीं है आपका? लाभ, किराया, राष्ट्रीय ऋण पर ब्याज या मजदूरी और वेतन। तो सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी। देखिए राष्ट्रीय ऋण पर ब्याज, राष्ट्रीय ऋण पर ब्याज जो है ये राष्ट्रीय आय का भाग नहीं होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, ये है प्रश्न संख्या 40, सिडको क्या है? ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, लघु उद्योग, बृहद उद्योग या औद्योगिक उद्योग। तो सबसे पहले सिडको का पूर्ण रूप जानते हैं, स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। ये लघु उद्योग से संबंधित है, इसे लघु उद्योगों के विकास और संवर्धन के लिए। तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्रामीण क्षेत्रों में छिपी हुई बेरोजगारी का सबसे मान्य कारण कौन सा है? तो सही उत्तर है ऑप्शन डी, गरीबी। दोस्तों, छिपी हुई बेरोजगारी का कारणों में निरक्षरता, भूमि पर जनसंख्या का अधिक दबाव, औद्योगिकरण का अभाव और गरीबी में से सही उत्तर आपका गरीबी हो जाएगा, क्योंकि श्रमिक बाहर से काम पर लगे इसमें प्रतीत होते हैं। देखिए, इसमें सही उत्तर दोस्तों क्या हो जाएगा, भूमि पर जनसंख्या का अधिक दबाव, ये आपका ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। छिपी बेरोजगारी में ये माना जाता है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो काम में लगे हुए हैं, लेकिन उत्पादकता उनकी बहुत कम होती है और इस समस्या का मुख्य कारण भूमि पर जनसंख्या का अधिक दबाव है। अगला प्रश्न है, क्लोज्ड इकॉनमी या बंद अर्थव्यवस्था क्या होती है? दोस्तों, बंद अर्थव्यवस्था ऐसी अर्थव्यवस्था होती है जिसमें इंपोर्ट और एक्सपोर्ट नहीं होते हैं, यानी क्लोज्ड इकॉनमी का मतलब ऐसी अर्थव्यवस्था से है जिसमें आयात और निर्यात नहीं होते हैं। अगला प्रश्न है, सकल राष्ट्रीय आय हमेशा निवल राष्ट्रीय आय से अधिक होती है क्योंकि इसमें शामिल होती है क्या? तो ऑप्शन है विदेशी आय, अप्रत्यक्ष कर, पूंजी खपत भत्ता या प्रत्यक्ष कर। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, सकल राष्ट्रीय आय हमेशा निवल राष्ट्रीय आय से अधिक होती है क्योंकि इसमें पूंजी खपत भत्ता भी शामिल होता है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन भारत में कृषि विपणन के मुख्य दोषों में से एक नहीं है? भंडारण की सुविधा में कमी, ये दोष है। परिवहन की कमी, ये भी दोष है। अनुकूल मंडी और मार्केट इंटेलिजेंस की कमी। दोस्तों, अनुकूल मंडी जो है ये भारत में कृषि विपणन के दोषों में नहीं है, जबकि भारत में भंडारण की सुविधा की कमी, परिवहन की कमी और मार्केट इंटेलिजेंस की कमी ये कृषि विपणन के मुख्य दोषों में शामिल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राजस्व व्यय का एक उदाहरण है? ऑप्शन है आपके फैक्ट्री शेड का निर्माण, जमीन की खरीद, एक प्रिंटर की मरम्मत या एक नई मशीन की स्थापना। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, एक प्रिंटर की मरम्मत। दोस्तों, राजस्व व्यय का उदाहरण एक प्रिंटर की मरम्मत है, क्योंकि इसके द्वारा वित्तीय वर्ष में किए जाने वाले अनुमानित व्यय का मतलब होता है राजस्व व्यय, जिसके फलस्वरूप न तो सरकार की परिसंपत्ति का निर्माण होता है और न ही देयता में कोई कमी होती है। अगला प्रश्न है, निर्धनता का दुष्चक्र। ये बहुत ही महत्वपूर्ण अवधारणा है दोस्तों। निर्धनता का दुष्चक्र ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? ऑप्शन है Karl Marx, Nurkse, Adam Smith या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, रेगनर नर्क्स। दोस्तों, निर्धन निर्धनता का दुष्चक्र जो है, इस अवधारणा का प्रतिपादन रेगनर नर्क्स नामक जो है अर्थशास्त्री द्वारा किया गया था। इनका मानना है कि एक देश गरीब है क्योंकि वह गरीब है। A country is poor because it is poor, क्योंकि वो हमेशा निर्धनता के दुष्चक्र में फंसा रहता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका तात्पर्य वित्तीय घाटा से है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी, बजट घाटा, जमा उधार और देयताएं, इसका तात्पर्य वित्तीय घाटा से होता है।
अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण है, सकल घरेलू प्रसन्नता की अवधारणा विकसित की गई है किसके द्वारा? ऑप्शन देखिए, स्वीडन, भूटान, ऑस्ट्रिया या भारत द्वारा। तो सही उत्तर है भूटान। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। जैसे हम लोग ग्रास नेशनल प्रोडक्ट की बात करते हैं, उसी तरह 1972 में भूटान के चौथे राजा जिग्मे सिंगे वांगचुक द्वारा सकल घरेलू प्रसन्नता की अवधारणा विकसित की गई। और प्रसन्नता अच्छा लगने या मानसिक की भावना की अवस्था है, जिसे संतुष्टि से लेकर तीव्र उल्लास तक की कई सकारात्मक या खुशनुमा भावनाओं से परिभाषित किया जाता है। अगला प्रश्न है कि भारत में निम्नलिखित उद्योगों में से किस उद्योग में सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे अधिक पूंजी निवेश हुआ है? ऑप्शन देखिए, उर्वरक, लौह इस्पात, दवा रसायन और रंग रोगन उद्योग। तो सही उत्तर है लौह इस्पात उद्योग। दोस्तों, सार्वजनिक उद्योगों में जो लौह इस्पात उद्योग है ये सबसे अधिक पूंजी निवेश इसमें हुआ है और लौह इस्पात उद्योग भारत के आठ प्रमुख कोर उद्योगों में शामिल है। अगला प्रश्न है, आवश्यकता विहीनता सिद्धांत के प्रतिपादक अर्थशास्त्री कौन है? ऑप्शन देखिए, वी एन गाडगिल, अमर्त्य सेन, नीलकंठ रथ या प्रोफेसर जे के मेहता। तो सही उत्तर है आवश्यकता विहीनता सिद्धांत के प्रतिपादक प्रोफेसर जे के मेहता हैं। भारतीय संस्कृति को ध्यान में रखकर जे के मेहता ने वास्तविक सुख को प्राप्त करने के लिए आवश्यकताओं को न्यूनतम करने और अंत में उनको समाप्त करने की सलाह दी है। अगला प्रश्न है, एक विकासशील राष्ट्र में विदेशी आयात पर निर्भरता बढ़ा सकती है कैसे? देखिए, कार्बन पद चिन्ह, राष्ट्रीय आय, निर्यात या बेरोजगारी। तो सही उत्तर है अनएम्प्लॉयमेंट या बेरोजगारी। दोस्तों, किसी विकासशील राष्ट्र में विदेशी आयात पर निर्भरता बढ़ा सकती है, क्योंकि एक विकासशील राष्ट्र में विदेशी निर्यात में वृद्धि नियोजन या रोजगार के अवसर उत्पन्न करती है, जबकि जब रोजगार की कमी रहेगी तो वो विदेशी आयात पर काफ़ी हद तक निर्भर हो सकता है। अगला प्रश्न है, सामानों के वर्गीकरण के लिए प्रयोग होने वाली सामंजस्य वस्तु विवरण और कोडिंग प्रणाली यानी H S N harmonised system code जो है किसके लिए लाभकारी है? तो उत्तर है सीमा शुल्क और उत्पाद शुल्क के लिए सामानों का वर्गीकरण करने में जो ये सामानों का वर्गीकरण के लिए प्रयोग की जाने वाली कोडिंग प्रणाली है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हरित क्रांति या ग्रीन रिवोल्यूशन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन देखिए, Norman Borlaug, M S Swaminathan, William Gaud या जी एम खुश। तो सही उत्तर है विलियम गॉड। ऑप्शन सी आपका सही उत्तर है। अमेरिकी वैज्ञानिक विलियम गॉड ने सबसे पहले अधिक उपज देने वाली किस्मों के संदर्भ में हरित क्रांति शब्द का प्रयोग किया था। दोस्तों, भारत में हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप गेहूं, मक्का और चावल जैसे खाद्यान्नों के उत्पादन में बहुत अधिक वृद्धि हुई है।
अगला प्रश्न है, ऑपरेशन फ्लड इसका प्रथम चरण कब लागू किया गया था? ऑप्शन हैं दोस्तों 1964 से 71, 1971 से 75, 1978 से 85, 1987 से 96। तो सही उत्तर है ऑपरेशन फ्लड का पहला चरण 1971 से 75 में शुरू किया गया था। और आपको पता है कि भारत में ऑपरेशन फ्लड या श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन थे। इस योजना को तीन चरणों में लागू किया गया था, पहला 1971 से 75, दूसरा 1978 से 85 और तीसरा 1987 से 1996। ऑपरेशन फ्लड और श्वेत क्रांति एक दूसरे से एक दूसरे के पर्याय हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, पहली राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था कब? 1948, 1949, 1950 या 1951 में? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी 1949 में। दोस्तों पहली राष्ट्रीय आय नेशनल इनकम कमेटी जो है इसका गठन प्रोफेसर पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में उन्नीस सौ उनचास में किया गया था और इस समिति में प्रोफेसर डी आर गाडगिल और प्रोफेसर वी के आर वी राव सदस्य थे। अगला प्रश्न और अर्थव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की जो श्रृंखला का पहला सेट है उसका लास्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली बार रुपए का अवमूल्यन कब किया गया है? आपको बताना है कि भारत में रुपए का अवमूल्यन पहली बार कब किया गया। तो सही उत्तर है उन्नीस सौ उनचास में। दोस्तों भारत में पहली बार रुपए का अवमूल्यन उन्नीस सौ उनचास में किया गया। तो ये था आज का प्रैक्टिस सेट भारतीय अर्थव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी GIC प्रवक्ता परीक्षा, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज प्रवक्ता, एलटी ग्रेड के साथ साथ यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आरओ एआरओ तथा अन्य परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।